पैसा आता है एक्सचेंज ऑफ वैल्यू से, और क्या दे रहे होते हैं आप, सर्विस या Product. तो जब आपको ये समझ आ जाएगी कि यार सर्विस और Product का होना जरूरी है, you get money, ये बड़े इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। पैसा कैसे आता है? You get money in exchange of value provided through Product और Services. पैसा हमेशा जब भी आएगा वो कैसे आता है? आप अपनी वैल्यू आप दे रहे होते हैं सर्विसेज या Product के तहत, और ये आपकी भी हो सकती है, किसी और की भी हो सकती है। जिस तरह अफिलिएट मार्केटिंग में आपकी Product या आपकी सर्विस नहीं होती, लेकिन किसी और की Product और सर्विस को आप प्रमोट कर रहे होते हैं जिसके तहत होता है। ई कॉमर्स के अंदर भी अगर आप चले जाएं तो आपकी Product नहीं होती, आप किसी और की Product को उठा के शिपमेंट वगैरह या उसको अमेजॉन एफ बी के तहत वगैरह आप सेल कर रहे होते हैं। तो इसको समझना जरूरी है कि पैसा आता है एक्सचेंज ऑफ वैल्यू से, और क्या दे रहे होते हैं आप, सर्विस या Product. तो जब आपको ये समझ आ जाएगी कि यार सर्विस और Product का होना जरूरी है, और जितनी ज्यादा उसकी वैल्यू होगी इफेक्टिव होगी। आईफोन की हम बात करते हैं, ठीक है, लाख रुपए का वो से ऊपर का फोन है, ठीक है, लेकिन इवन then लोग लाइन में खड़े होते हैं, लेते हैं, क्योंकि वो वैल्यू डिलीवर कर रहा है दस लाख की। वो एक बंदा जो उसको लेता है वो ये नहीं ले रहा होता लाख रुपए है, वो ये देख रहा होता है कि जनाब इस लाख रुपए की वैल्यू से मुझे दस लाख की वैल्यू का फायदा हो रहा है, फास्ट है, इफेक्टिव है, और पचास काम ऐसे हैं जो कि मैं अगर पचास चीजों को जोड़ के करूं तो शायद मुझे करना पड़े, लेकिन ये एक टूल मेरे लिए कर रहा है सिस्टमेटिक। और सारी बहुत से जो भी आईफोन के यूजर हैं वो क्यों नहीं हटते, जो मैक के यूजर हैं वो क्यों नहीं हटते, एक्सपेंसिव है। जो बंदा उसको कॉस्ट से देख रहा होता है वो बंदा उसका आइडियल कस्टमर नहीं है, और वो उसके लिए सेल नहीं कर रहे होते, वो उसके लिए सेल कर रहे होते हैं जो उसको वैल्यू बेस देख रहा होता है। इसीलिए जब हम मार्केटिंग में जाते हैं, जब Product में जाते हैं, सर्विस में जाते हैं, तो जो लोग ये कहते हैं कि आपकी प्राइस हाई है, those people are not the people who to whom you should sell your product और सर्विस। और जब प्राइस की बात आती है तो फिर ये बात आती है कि आपकी Product और सर्विस के कंपटीटर बहुत ज्यादा है मार्केट के अंदर, और फिर आप सिंपल प्राइस के ऊपर ही जो है ना कम्पीट कर सकते हैं। कोई बंदा आपके पास आएगा इसलिए आएगा कि आपकी प्राइस सस्ती है, तो वैल्यू वहां पे कोई नहीं हो रही। So you need to bring a solid value that differentiate you from your competitor, और फिर लोग आपको वो वैल्यू पे करेंगे जो आप डिजर्व करते हैं। ठीक है, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट स्लाइड, इसको समझ लें कि आपको पैसा तब मिलेगा जब आपका सर्विस और आपका कोई Product है। जितनी हाई वैल्यू की होगी, हाई क्वालिटी की होगी, उतना ज्यादा आपको पैसा जनरेट करने में हेल्प आउट करेगी। और मोस्ट ऑफ द केसेस में आप लोगों के पास ना तो Product है ना आपके पास सर्विस है। ठीक है।